पहले वाले लेक्चर में आप देखें तो आप लोगों ने पढ़ा था close organ pipe के बारे में, और close organ pipe के बारे में आप, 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 आप लोगों ने क्या पढ़ा था कि close organ pipe का ये सिरा क्या था, ये बंद था, जबकि सिरा ओपन था। अब open organ pipe में जिधर पर आप फूंक मारते हैं वही भी ओपन है, और दूसरा जो जगह है सेकंड एंड, ये भी क्या है, ये ओपन है, यानी दोनों रीजन्स क्या है, ओपन है। क्लोज में क्या था, ये रीजन क्लोज था और ये वाला क्या था, ओपन था। दूसरी बात यह है कि जो close organ pipe था उसके सिरे पर क्या आता था, नोड आता था, ठीक है ना, नोड। लेकिन इसके सिरे पर क्या है, एंटी नोड है, और इसकी इस सिरे पे भी क्या है, एंटी नोड है, ठीक है। अब देखिए तो मैंने जो इधर पे डिफिनीशन लिखा है कि a pipe whose end opposite to the blowing end is open is called open organ pipe. यानी ये वही पाइप है जिधर पर आप ब्लो कर रहे हैं, फूंक मार रहे हैं, ये रीजन भी ओपन है और इसके जो अपोजिट एंड है ये रीजन भी क्या है, ओपन है, तो इसको क्या कहते हैं, open organ pipe कहते हैं। सिंपली हम कह सकते हैं कि इसके बोथ एंड्स क्या है, ये ओपन है, ठीक है, और दोनों एंड्स पे क्या है, एंटी नोड्स है। अब देखिए जिस तरह हमने पहले के लिए कैलकुलेशन किया था लेंथ के लिए, wavelength के लिए एंड फ्रिक्वेंसी के लिए, इसी तरह इसके लिए भी कैलकुलेशन करेंगे। तो आते हैं सबसे पहले जो फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी है इसको फाइंड करने के लिए जो ये वन नंबर स्ट्रक्चर जो स्केच आपको नज़र आती है इसके लिए मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ कि फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी मैं किस तरह कैलकुलेट करूँगा, ठीक है। सो नंबर फर्स्ट वन इधर पे जो मैं लिखता हूँ, ठीक है, मेरा पहला कैलकुलेशन किस चीज़ के लिए होगा, फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी के लिए होगा, फंडामेंटल, ठीक है, फ्रिक्वेंसी। बात समझ में आती है ना। तो देखिए सबसे पहले जो इधर पे मैं इधर से लेकर इधर तक इस रीजन की बात करूंगा, ठीक है, तो क्या ये एंटी नोड है, ठीक है। तो एंटी नोड से लेकर इस नोड तक का जो फासला है ये किस चीज़ के बराबर था, ये वन नंबर है तो लेमडा वन बाई फोर, ठीक है। एंड सिमिलरली इधर से इस एंटी नोड तक तो ये भी किस चीज़ के बराबर है, लेमडा वन बाई फोर के ही बराबर है। बात समझ में आती है ना। तो देखिए अगर इसका पूरा लेंथ मैं फाइंड करूँ वन नंबर, तो सबसे पहले मैंने क्या फाइंड करना है, लेंथ को। So lambda one by four and plus lambda one by four, ठीक है। तो एल इज इक्वल टू इधर पर एल सी एम क्या आएगा, फोर आएगा, तो lambda one plus lambda one and L is equal to ये दोनों ऐड करो तो टू लेमडा वन आएगा by four and L is equal to two one ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, तो लेमडा वन बाई टू आता है। अब लेमडा वन की वैल्यू निकालो, चलो। तो ये टू इधर पे क्या है, ये टू इधर पे डिवीजन में है, इधर पे आएगा मल्टीप्लिकेशन में, तो मैं कह सकता हूँ कि lambda one is equal to टू एल। बात समझ में आती है? लेमडा वन क्या आया आपके पास, टू एल आया। अब देखिए फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी मैं किस तरह फाइंड करूँगा। लेंथ आपने फाइंड किया ये है, लैम्डा आपने फाइंड किया ये है, अब फ्रिक्वेंसी। तो आप लोगों ने यूनिवर्सल वेव इक्वेशन जो है वही आप लोगों ने देख लिखना है, v is equal to F lambda. ये लैम्डा वन है, ये फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी एफ वन है। तो फ्रिक्वेंसी को फाइंड करने के लिए इधर पे लैम्डा वन मल्टीप्लिकेशन में, तो इधर पे आएगा डिवीजन में। So F one is equal to V by lambda one, ठीक है। अब इधर पे जस्ट आपने वैल्यूज को पुट करनी है, ठीक है। So F one is equal to V अपनी जगह पर लिखे और लैम्डा वन किस चीज़ के बराबर है ये देखें, लैम्डा वन जो बराबर है ये टू एल के बराबर है। ये क्या आया, ये फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी आया, ठीक है। जो फर्स्ट हार्मोनिक है, ठीक है, ये जो आप लोगों को नज़र आता है ये इसके लिए है। सिमिलरली अगर मैं सेकंड जो स्केच है जो मैंने ड्रा की है open organ pipe का, इधर पे देखें, इधर पे भी एंटी नोड है और इधर पे भी एंटी नोड है, ठीक है। तो अब मैं इधर से इधर तक का ये पूरा लेंथ फाइंड कर रहा हूँ। तो क्वाइट इजी जो मैं फाइंड करना चाहता हूँ वो क्या है, देखिए इधर से लेकर ये एंटी नोड है और ये नोड है, ठीक है। इधर तक का फासला क्या है, लैम्डा टू बाई फोर है। देखिए ये सेकंड नंबर है तो इसी वजह से मैंने लैम्डा टू लिखा, ठीक है। इधर से इधर तक का फासला क्या, ये भी नोड है और ये भी नोड है ना, तो एक नोड से दूसरे नोड तक का फासला क्या है, लैम्डा टू बाई टू है, ठीक है। बात समझ में आती है। अब इधर पे भी नोड है और इधर पे एंटी नोड है, तो एक नोड और एंटी नोड के बीच का फासला किस चीज़ के बराबर है, लैम्डा टू बाई फोर का बराबर है, ठीक है। बात समझ में आती है। अब देखिए इस टोटल लेंथ को फाइंड करने के लिए अब मैं इन तीनों को क्या कर रहा हूँ, ऐड कर रहा हूँ। तो इधर पे मैं लिखूँगा कि जो सेकंड हार्मोनिक है, ठीक है, जो सेकंड फ्रिक्वेंसी है या सेकंड हार्मोनिक आप कह सकते हैं, ठीक है। तो इधर पे मैं लिख सकता हूँ कि सेकंड हार्मोनिक, ओके। अब देखिए क्या होगा, पूरा का पूरा लेंथ आपने फाइंड करना है, lambda two by four plus lambda two by two, ठीक है, and plus lambda two by four, ठीक है। तो एल इज इक्वल टू इसका एलसीएम क्या आएगा, फोर आएगा, तो ये लैम्डा टू अपनी जगह पर, इधर पर टू लैम्डा टू आएगा, ठीक है, और इधर पर लैम्डा टू, ठीक है। अच्छा जी, तो ये आएगा four lambda two divide by four, ठीक है। अब देखिए मैं इसको इस तरह कर सकता हूँ कि two two ज़ार four and two two ज़ार फोर, ठीक है। तो L is equal to two lambda two divided by two ये आएगा, ठीक है। और लैम्डा टू की वैल्यू अगर इधर से निकालें तो लैम्डा टू बराबर होगा टू एल और ये डिवीजन में आएगा डिवाइडेड बाई टू, ठीक है। अब देखिए ये तो लैम्डा टू आया, तो अब हम फ्रिक्वेंसी की बात कर रहे हैं, ठीक है। देखिए फ्रिक्वेंसी तो ये इक्वेशन आपने अप्लाई करना है, F lambda F two lambda two, तो F two is equal to V by lambda two, ठीक है। तो F two is equal to V अपनी जगह पर, लैम्डा टू किस चीज़ के बराबर है, ये बराबर है टू एल डिवाइडेड बाई टू का, ठीक है। तो F two is equal to ये टू ऊपर जाएगा, two two V divided by two L आएगा, ठीक है।
इधर पे देखें जो फ्रिक्वेंसी नंबर वन है वी बाई टू एल, ठीक है, जो ये रीजन आपको नज़र आती है, ये देखें वी बाई टू एल, ये ये वाला, ठीक है, इसकी जगह मैं एफ वन लिख सकता हूँ, ठीक है। तो मैं इसको किस तरह लिखूँगा कि F two is equal to, ठीक है, टू अपने जगह पर और वी बाई टू एल की जगह क्या लिखूँगा, एफ वन, ठीक है। ये जो है सेकंड हार्मोनिक के लिए फ्रिक्वेंसी आया। बात समझ में आ रही है। अब देखिए थर्ड हार्मोनिक, यही सेम तरीका है थर्ड हार्मोनिक। देखिए थर्ड हार्मोनिक ही है, एंटी नोड है और ये नोड है, तो इधर से इधर तक का फासला क्या है, लैम्डा थ्री बाई फोर, फिर इधर इधर से इधर तक, एक नोड से दूसरे नोड तक लैम्डा थ्री बाई टू, फिर एक नोड से दूसरे नोड तक लैम्डा थ्री बाई टू, फिर एक नोड से एंटी नोड तक सो लैम्डा थ्री बाई फोर, ठीक है। ये आप लोगों को समझ में आना चाहिए, पूरा का पूरा लेंथ आया इस थर्ड नंबर हार्मोनिक के लिए जो स्केच मैंने ड्रा की है, ठीक है। अब देखिए इधर पर अगर हम लेंथ को फाइंड करना चाहते हैं तो क्या करेंगे, थर्ड हार्मोनिक, थर्ड हार्मोनिक, ठीक है, फ्रिक्वेंसी फॉर थर्ड हार्मोनिक। इधर पर अगर आप थर्ड का नंबर दे दें तो ये और भी अच्छा होगा। तो देखिए L is equal to ये आया lambda three by four plus lambda three by two plus lambda three by two plus lambda three by four, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट करें तो क्या आएगा, तो L is equal to इधर पर एलसीएम आता है फोर, तो ये lambda three plus two lambda three plus two lambda three and plus lambda three, ठीक है। L is equal to, अब देखिए इनको ऐड करो, सो दो और एक तीन, तीन और दो पाँच एंड पाँच और एक छः, ठीक है। So six lambda three divided by four आता है, ठीक है। अब देखिए इधर पे L is equal to six lambda three divided by four. अब इसको हम जो है इसका, इसको अगर हम कैंसिल करें तो देखिए three two ज़ार सिक्स एंड टू टू ज़ार फोर, ठीक है। तो L sorry L is equal to three lambda three divided by two आता है इधर पे, ठीक है। अब लैम्डा थ्री की वैल्यू निकालें, सो लैम्डा थ्री बराबर होगा टू एल डिवाइडेड बाई थ्री का, ठीक है। Frequency, so universal wave equation को इधर पे अप्लाई करें, सो अगर अप्लाई करें तो v is equal to F lambda आता है, so F three lambda three and F three is equal to V by lambda three, ठीक है। सो वैल्यूज पुट करें, वी लैम्डा थ्री की वैल्यू क्या है, टू एल बाई थ्री है, ठीक है। सो इस रीजन को मैं थोड़ा मिटा रहा हूँ, ठीक है। सो इधर पे देखें तो आपके साथ आएगा क्या, F three is equal to, ये थ्री ऊपर जाएगा, so three V divide according to mathematics rule, ठीक है, टू एल। अब देखिए वी बाई टू एल किस चीज़ के बराबर है, इधर पे देखिए एफ वन के बराबर है, तो मैं लिख सकता हूँ F three is equal to three F one.
अब इधर पे एक चीज़ जो जनरलाइज अब मैं कर रहा हूँ, बहुत इजी है, जो हमने पहले भी पढ़ा था। देखिए F one V by two L, ठीक है। अब जो एफ टू है two F one, F three है थ्री एफ वन, तो एफ फोर, एफ फोर किस चीज़ का बराबर होगा? एफ फोर बराबर होगा हाँ फोर एफ वन का। एफ फाइव किस चीज़ के बराबर होगा? फाइव एफ वन का। ये नीचे जाकर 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 तो देखिए अगर मैं एन तक जाऊँ, एफ एन किस चीज़ का बराबर होगा? तो एन एफ वन का ही बराबर होगा, ठीक है। तो ये क्या है, ये जनरलाइज फॉर्म है for n number of harmonics for what, for open organ pipe. बात समझ में आती है ना। तो इधर पर जो फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी है ये क्या है, ये वी बाई टू एल है, ठीक है। और जब हम आगे चले जाते हैं तो याद रखिएगा ये जो फर्स्ट हार्मोनिक का जो फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी है ये इस और जो है ये क्या है, इंटीग्रल मल्टीपल्स है, ठीक है ना। इंटीग्रल मल्टीपल अगर इधर पे मैं लिखूं कि F one F two F three आगे जाकर जाकर अप टू एफ एन, तो एफ वन किस चीज़ के बराबर है, वी बाई टू एल के बराबर है, जैसे फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी, ठीक है। F two two F one, F three so three F one, F four four F one, आगे जाकर एन एफ वन तक, ठीक है। तो ये जनरलाइज फॉर्म है, ठीक है। तो ये क्या है, ये integral multiple of the fundamental frequencies है। बात समझ में आती है ना। तो ये किस चीज़ के लिए हमने कैलकुलेशन किया, open organ pipe के लिए, ठीक है।